प्रेगनेंसी का आठवां महीना और सबसे खास महीना। जी हाँ दोस्तों, प्रेगनेंसी का आठवां महीना वाकई ही बहुत ही खास होता है। ये खुशियों से भरा एहसास होता है। इस समय आपके घर के सभी लोग आने वाले नन्हे मेहमान की तैयारी में लग जाते हैं। इस दौरान अगर आप भी अपने आने वाले नन्हे मेहमान के लिए ख़रीदारी करना चाहते हैं तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है। दोस्तों, ये महीना बहुत खास भी होता है और इस महीने में बहुत सारी सावधानियाँ रखने की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि ये महीना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन से भी भरा होता है। और इस महीने के बाद अगर आपका महीना ये अच्छे से निकल जाता है तो इस महीने के बाद आपकी डिलीवरी कभी भी हो जाए। एक तो बच्चे का वेट अच्छे से मेंटेन रहता है, बच्चा अच्छे से ग्रोथ कर चुका होता है और आपका बच्चा सेफली इस दुनिया में आ जाता है। तो इस महीने में क्या आपके शारीरिक बदलाव होते हैं, बच्चे का विकास क्या होता है, किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो चलिए आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी लेकर आई हूँ। और स्वागत है आपका मेरे channel pregnancy care with Megha में, और उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले तो प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपको कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जो अपनी बॉडी में देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले है पीठ में दर्द। जी हाँ दोस्तों, प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपके बच्चे का आकार और वजन काफ़ी बढ़ता है, जिसके कारण आपके गर्भ का आकार भी बढ़ जाता है और आपके यूट्रस का आकार बढ़ने की वजह से आपके पेट सामने की तरफ बाहर निकल जाता है, जिससे आपकी पीठ पर भी भार पड़ता है। मैं कहूँ कि आपकी पीठ पर भी वजन पड़ता है, उसमें दर्द की शिकायत आती है। लंबे समय तक बैठने या खड़े होने के कारण आपकी पीठ में दर्द शुरू हो सकता है। इससे बचने के लिए आप लंबे समय तक बैठने या खड़े होने से बचें। साथ ही आपको जो होता ना, हम प्लेन सर, सरफेस पे बैठ जाते हैं, तखत पे, फर्श पे या कहीं भी ऐसे सरफेस पे बैठने से, सोने से आपको बचना चाहिए। साथ ही साथ आप कुछ एक्सरसाइज या योगा कर सकती हैं जिससे आपको पीठ में होने वाले दर्द में आराम मिल सकता है। और व्यायाम और योग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। इस महीने आपको अपने ब्रेस्ट में से मिल्क आता भी कभी-कभी दिखाई दे सकता है, क्योंकि आठवें महीने के दौरान आपका शरीर पूरी तरह से माँ बनने के लिए तैयारी में जुट जाता है। ब्रेस्ट फीडिंग की शुरुआत की तैयारी के तौर पर आपका शरीर पहले ही कोलेस्ट्रम तैयार कर लेता है, इसलिए इस दौरान आपके स्तनों से पीले रंग का दूध का रिसाव भी हो सकता है। साथ ही साथ सांस फूलने की समस्या भी इस समय पर आ जाती है। देखिए, इस समय आपके बच्चे का आकार बढ़ जाता है, यूट्रस बहुत बड़ा हो जाता है, आपका वजन बढ़ जाता है, जिसके कारण आपका पेट आगे की तरफ निकल जाता है। साथ ही आपके वजन में इतनी तेज़ी से वृद्धि होती है कि आपके सांस फूलने की समस्या ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि गर्भाशय का आकार भी बढ़ता है और जो आपके फेफड़ों पर दबाव बनाता है। फेफड़ों पर दबाव होने के कारण शरीर में दूसरे कई सारे चेंजेस होते हैं और सांस लेने में तकलीफ भी होती है।
लेकिन फिर भी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है अगर आपका बॉडी में सब कुछ नॉर्मल है, और अगर नॉर्मल नहीं है और बहुत ज़्यादा आपको ये चीज़ें परेशान कर रही हैं तो ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। साथ ही साथ पाइल्स की समस्या देखिए। देखिए क्या होता है कि यूट्रस का जो साइज़ बढ़ने के कारण आपके पेल्विक क्षेत्र में मौजूद आंत और दूसरे बहुत सारे आपके अंगों पर प्रभाव पड़ता है, जिससे कि वो थोड़े-थोड़े सिकुड़ जाते हैं, जिसके कारण इस समय आपको स्टूल पास करने में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कभी-कभी एनस पर ज़्यादा प्रेशर पड़ने के कारण इस स्टूल पास करने के साथ-साथ आपको खून भी देखने को मिल सकता है, जो आगे चलकर बवासीर का रूप ले लेता है। इसके अलावा बढ़ते गर्भाशय के कारण नीचे वाली नसें सूज जाती हैं। ऐसी स्थिति में तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट एक बार कर लेना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होता है कि इस समय पर होने वाली पाइल्स प्रेगनेंसी के बाद अपने आप ही ठीक होती चली जाती है। लेकिन प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपको अपने खाने पीने का बहुत अधिक ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि फाइबर। अब हमने बात करी है कि इस समय पर आपको कब्ज की समस्या हो जाती है और कभी-कभी बवासीर की समस्या भी हो जाती है, तो इन सबसे बचने के लिए आपको फाइबर से भरपूर चीज़ों का सेवन करना चाहिए। फाइबर का सेवन आपकी जो डाइजेशन सिस्टम है उसको ठीक रखता है, जिसमें आती हैं आपकी हरे पत्तेदार सब्जियां, ब्राउन ब्रेड, गेहूं, ओट्स फाइबर से के सबसे अच्छे स्रोत हैं। तो आप इन सब चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। साथ ही साथ आयरन, विटामिन और कैल्शियम। देखिए प्रेगनेंसी के आठवें महीने में गर्भ में पल रहे शिशु के लिए सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। इस दौरान आपके खान पान में किसी भी तरह की कमी आपके शारीरिक कमजोरी के तौर पर आपको दिखेगी। तो इस समय में आपको अपनी डाइट में आयरन, विटामिन और कैल्शियम की अच्छी मात्रा को शामिल करना है। इसके लिए आप डेयरी प्रोडक्ट, सब्जियां, नट्स और दूसरी ऐसी चीज़ों का भी सेवन कर सकती हैं। साथ ही प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स और वसा भी आपको अपनी डाइट में शामिल करनी चाहिए। ये होती है आपकी दूध, अंडा, मछली, चिकन, सूखे मेवा, शकरकंद, आलू, बीन्स, इन सब चीज़ों में। तो इन सब चीज़ों का भी आपको सेवन करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं प्रेगनेंसी के आठवें महीने में होने वाले बॉडी चेंजेस के बारे में। ये देखिए इस समय पर क्या होता है कि बच्चे का आकार अच्छे से बढ़ चुका होता है, तो इस समय पर आपके को शारीरिक गर्मी महसूस हो सकती है, शरीर में गर्मी महसूस हो सकती है। साथ ही आपको चिड़चिड़ापन होता है, जल्दी जल्दी पेशाब आने की समस्या हो जाती है और कभी-कभी क्या होता है कि यूरिन लीकेज की समस्या भी आपको आठवें महीने में देखने को मिल सकती है। शरीर में और खासकर हाथ पैर और चेहरे पर सूजन मिल सकती है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन ज़्यादा होता है, जिसके कारण आपको अपने हाथ पैरों और चेहरे पर कभी-कभी सूजन देखने को मिलती है।
अब क्या होता है कि एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है इस समय पर, खाना अच्छे से हजम नहीं हो पाता है, तो आपको क्या होगा कि आपको सीने में जलन हो सकती है, रात को नींद आने में प्रॉब्लम हो सकती है और बच्चे और गर्भाशय का आकार बढ़ने के कारण आपको सांस लेने में परेशानी भी हो सकती है। तो ये सारे लक्षण आपको आठवें महीने में देखने को मिल ही सकते हैं, लेकिन इन सब चीज़ों से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई भी चीज़ आपको बहुत अधिक परेशान कर रही है तब आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा-थोड़ा तो ये सब चीज़ें हर किसी को परेशान करती ही हैं। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी के आठवें महीने में बच्चे के विकास के बारे में। देखिए, इस दौरान बच्चा जन्म के लिए तैयार होता है और उसके अंदर हो रहे सभी चेंजेस आप महसूस करते हैं। तो इस समय बच्चे के सिर पर बाल अच्छे से उग जाते हैं, बच्चा अपनी आंखों को खोल और बंद कर सकता है, बच्चे के फेफड़े विकसित की आखिरी स्टेज में होते हैं, बच्चे की पलकें और आंखें पूरी तरह से विकसित हो चुकी होती हैं। इस महीने के अंत बच्चे की लंबाई लगभग 12 से 14 इंच की होती है। गर्भ में अगर लड़की है तो उसका प्राइवेट पार्ट यानी कि योनि का विकास शुरू हो जाता है। गर्भ में अगर लड़का होता है तो उसके जननांग का विकास भी शुरू हो जाता है। बच्चे का दिमाग काफ़ी तेज़ी से विकसित होता है क्योंकि इस समय न्यूरॉन्स तेज़ी से बढ़ते हैं। बच्चे का आकार और वजन से गर्भ में कम जगह बचती है, जिसके कारण वो कम से कम घूम या हिल-डुल पाता है। बच्चे का वजन इस महीने के ख़त्म होते होते लगभग एक किलो से डेढ़ किलो तक हो जाता है और कभी-कभी इससे भी ज़्यादा भी हो सकता है। कभी-कभी वज़न ज़्यादा हो सकता है। करीबन अगर मैं बात करूं तो सातवें महीने के ख़त्म होते होते आपके बच्चे का वज़न डेढ़ किलो के करीब होता है और आठवां महीना जब आपका पूरा हो जाता है तो बच्चे का वज़न करीबन दो से सवा दो किलो तक हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी आठवें महीने से जुड़ी पूरी जानकारी। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।